दोस्तों, क्या आप भी गमले ऑनलाइन परचेस करने के बारे में सोच रहे हैं? अगर हाँ तो इस वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके साथ अलग अलग साइजेस के गमलों के क्वालिटी के बारे में चर्चा करूँगा। साथ ही साथ उनके ऑनलाइन और ऑफलाइन प्राइसेस के बारे में भी आपको बताता चलूँगा। Welcome friends to home gardening made easy. आशा करता हूँ आप लोग सभी ईश्वर की कृपा से मज़े में हैं और पौधे लगा रहे हैं। दोस्तों, सुबह के सात बजे हुए हैं और मैं अपने इस वीडियो का ऑडियो अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैं बाहर निकला हुआ हूँ और साथ ही यहाँ पे आप चिड़ियों का चहकना भी बीच बीच में सुन पा रहे होंगे। तो ये जो सबसे छोटा जो पॉट आप जो देख रहे हैं दोस्तों, यह जो है रिसेंटली मैं ख़रीद करके लाया था, यह साढ़े तीन इंच का है और काफ़ी मज़बूत है। और ये आप देख ही सकते हैं किस कंपनी का बना हुआ है। दोस्तों, मैंने इसके सिक्स पीसेस लिए हुए हैं, लेकिन फिर भी मुझे यह एक इम्पल्सिव बाई लगी है, लेकिन मैं अपने सकुलेंट्स को इनमें लगा सकता हूँ। ऑनलाइन ये ट्वेंटी रुपीज़ से शुरू होते हैं, लेकिन मुझे ये ट्वेल्व रुपीज़ के पड़े हैं। दोस्तों, उनके बगल में जो वाइट स्क्वायर छोटे छोटे गमले दिखाई दे रहे हैं, इसमें मैंने अपने हावर्थिया लिमिफोलिया और कलनकोई टोमेंटोसा और कुछ और अन्य सकुलेंट्स को लगाया हुआ है। यह जो गमला है दोस्तों, यह अच्छी क्वालिटी का है, यह काफ़ी मोटा भी है। अगर आप इन्हें ऑनलाइन लेते हैं तो ये आपको ट्वेंटी से फोर्टी रुपीज़ तक का पड़ेगा, जबकि मैंने इसे ऑफलाइन मोड में सिर्फ पंद्रह रुपये में ख़रीदा हुआ है। अब ये जो गमला है दोस्तों, ये पाँच इंच का है और इसमें मैंने अपने स्पाइडर प्लांट्स को लगा के रखा हुआ है। इसमें मेरे एंथुरियम के भी प्लांट्स हैं। इसमें कैलाथिया ऑर्नाटा जो है, जो आपको पत्तों में वाइट लाइन कर दिखाई दे रही होगी बाएं तरफ, ये वाले भी जो हैं इसमें लगाए हुए हैं। यह दोस्तों मेरे पास लगभग थर्टी पीसेज होंगी और पीछे जो आप जो देख रहे हैं वो मैंने अभी न्यू बाई की हुई है और मैं नए गमलों की ही प्राइस आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स, यह गमला वर्जिन प्लास्टिक का बना हुआ है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये मेरे फेवरेट गमलों में से एक है। और ये तिरुपति कंपनी का गमला है। अगर हो सके तो मैं इसमें फोकस करके आपको दिखाता हूँ। ये आप देख पा रहे हैं तिरुपति का ये वर्जिन प्लास्टिक का ही बना हुआ है और ये काफ़ी अच्छा गमला है। ये काफ़ी मज़बूत है और आराम से पाँच छः साल आराम से ये चलने वाला भी है दोस्तों। यह जो है ऑफलाइन में मुझे ये टेराकोटा कलर के ट्वेंटी सेवन रुपीज़ के पड़े हैं और इसी के और एक वेरिएंट जो कलर में रखे हुए हैं दोस्तों, यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं ये सिल्वर, येलो, ग्रीन कलर में है। ये थोड़े से महंगे, ये थर्टी रुपीज़ के पड़े हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मैंने इस कलर वाले गमले में जो है अपने अडेनियम को लगाया हुआ है, जिसमें अभी बर्ड्स भी हो रखी हैं। तो इनको अगर आप जो है ऑनलाइन में कम से कम ये आपको फिफ्टी से सेवेंटी रुपीज़ पर पीस पड़ जाते हैं। दोस्तों, अगला जो गमला आपके सामने है वह है सात इंच का गमला। यह मैंने रिसेंटली इसको मैंने बाई की थी और मैंने इसमें जो है यूफोरबिया को लगाया हुआ है। ये बाएं तरफ देख सकते हैं और दाईं तरफ जो पौधा है वो है एगालोनीमा सिल्वर क्वीन का, जिसे चाइनीज़ एवरग्रीन भी कहते हैं। ये दोनों पौधे दोस्तों एक उगाने में बहुत ही ईजी हैं। दोस्तों, यह जो है न्यू मार्क कंपनी का है। ये न्यू मार्क प्लास्टिक इस पर प्रिंट है। यह जो गमले हैं ये सेवन इंचेस के हैं और काफ़ी मोटे प्लास्टिक के बने हुए हैं। मुझे ये गमले काफ़ी मजबूत लिखे थे, लगे थे। दुकानदार ने इसे ज़मीन में पटक करके भी दिखाया था, तो मुझे ये गमले अच्छे लगे थे दोस्तों। यह मुझे सिर्फ थर्टी रुपीज़ का पड़ा है। यह गमला जो है नीचे से संकरा नहीं है जैसे बाकी गमले होते हैं, यह थोड़ा सा चौड़ा है नीचे से। यहाँ पे आप जो है मेरे प्रीवियस गमले से मैं इसकी कंपेयर करके दिखा रहा हूँ। ये पुराना वाला पाँच इंच का गमला था और यह जो है दोस्तों सेवन इंच का गमला है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो अभी लाइक they दीजिए और अगर चैनल पसंद आया हो तो अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, उसके बगल में ये जो गमले दिखाई दे रहे हैं क्रीम कलर के, यह भी जो है सेवन इंचेस के ही हैं और इसमें मैंने foxtail fern, Japanese red shield fern और अन्य प्लांट्स को लगाया हुआ है। तो यह जो दोस्तों है ये ये थोड़ा पतली क्वालिटी का है और शायद दो या तीन साल से ज़्यादा लास्ट भी ना करे। तो यह मुझे सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ का पड़ा है। इस तरह के भी अगर आप ऑनलाइन से अगर आप सस्ते वाले कंपनी के मंगाते हैं तो आपको थर्टी फोर्टी रुपीज़ के नीचे दोस्तों मिलने वाले नहीं हैं। और इनमें एक अच्छी बात ये लगी दोस्तों मुझे कि इनके जो इनके जो लेग्स निकले हुए हैं, तीन लेग्स निकले हुए हैं, जिससे कि जो है पानी की निकासी अच्छी से होती है और नीचे एयर फ्लो भी ठीक रहता है। और उसी के बगल में दोस्तों ये जो यह गमला जिसमें डेविल्स बैकबोन लगा हुआ है, यह बहुत ही अच्छी क्वालिटी का गमला है। दोस्तों, यह एक हार्ड प्लास्टिक से बना हुआ है और दबता नहीं है और काफ़ी ज़्यादा भारी भी है। यह दीपक प्लास्टिक कंपनी का गमला है और यह मुझे फोर्टी फाइव रुपीज़ करके पड़ा हुआ है। लेकिन यह गमला आराम से आठ दस साल आपके निकल जाएगा दोस्तों। तो इस तरह के गमले ऑनलाइन मैंने नहीं देखे हैं और ये गमला जो है ऑनलाइन नहीं मिलता है।
दोस्तों, मेरे एक्सट्रीम लेफ़्ट में ये छोटे छोटे पाँच इंच के गमले मैंने रखे हुए हैं। ये अभी देखने में तो काफ़ी छोटे लग रहे हैं, लेकिन ये फाइव इंच के हेक्सागोनल गमले हैं। इनमें जो है रिप्सैलिस लगा हुआ है, इसमें क्रिसमस कैक्टस के भी पौधे लगे हुए हैं और कुछ अन्य फूलों और के पौधे भी लगे हुए हैं। तो ये इसमें यहाँ पे देख सकते हैं, ये कैलेडियम मिनी है और इसके पत्ते देखिए कितने छोटे-छोटे हैं दोस्तों। ये बहुत ही खूबसूरत पौधा है। ये नॉर्मली पहाड़ों में ठंडी जगहों पर मिलने वाला पौधा है। और ये जो गमले हैं दोस्तों, ये कुछ पतले क्वालिटी के ही हैं, लेकिन ये फिर भी आपको दो तीन साल आराम से निकाल देंगे। और इसकी मुझे जो प्राइस पड़ी है दोस्तों, ये सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ की है। अगर आप ऑनलाइन लेते हैं तो आपको थर्टी से फिफ्टी रुपीज़ तक देने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। दोस्तों, कहीं जाइएगा नहीं, क्योंकि अभी वीडियो समाप्त नहीं हुई है। अगले पार्ट में हम ये देखेंगे कि आठ, दस और बारह इंच के गमलों की क्वालिटी कैसी होती है और इसके ऑनलाइन ऑफलाइन प्राइसेस में क्या अंतर है। और साथ ही हम ये देखेंगे कि बिना गमलों के स्मार्ट गार्डनिंग कैसे की जाती है। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।